नमस्कार, आदाब। आज की वीडियो में बात करेंगे लीवर खराब होने पर शुरुआती लक्षण क्या-क्या दिखते हैं, ऐसे कौन-कौन से लक्षण हैं जिसे पता चल सके कि लीवर खराब हो रही है। अगर इसके खराब होने के लक्षण शुरुआत में ही पता चल जाए तो प्रॉपर ट्रीटमेंट से इसे ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि किसी का लीवर रातों रात खराब हो जाए, इसमें बहुत समय लगता है और इसके खराब होने के कुछ स्टेजेस हैं। सबसे पहले लीवर फैटी होने लगता है, जिसे फैटी लीवर कहा जाता है। Then liver में इन्फ्लेमेशन यानी सूजन हो जाती है, जिसे हेपेटाइटिस कहा जाता है। हेपेटाइटिस होने के बाद लीवर में छोटे-छोटे फाइबर के नोड्यूल्स बनने लगते हैं। Then इसे सिरोटिक लीवर कहा जाता है। सिरोटिक लीवर के स्टेज में पहुंचने के बाद कुछ 8 से 10% केसेस में यह लीवर कैंसर में बदल जाता है और कुछ केसेस में लीवर श्रिंक हो जाता है, यानी लीवर छोटा हो जाता है, जिससे लीवर अपना फंक्शन नहीं कर पाता है। जैसे मेटाबॉलिज्म, कोगुलेशन फैक्टर बनाना, विटामिन का स्टोरेज करना, बॉडी को डिटॉक्सीफाई करना, ये सभी फंक्शन नहीं कर पाता है, जिसके कारण व्यक्ति की मृत्यु तक हो सकती है। लेकिन ये सब स्टेज होने से पहले बहुत सारे संकेत दिखते हैं और अगर यह संकेत शुरुआत में पता चल जाए और डॉक्टर से मिलते हैं तो लीवर की भयंकर बीमारियों से बचा जा सकता है या इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो दोस्तों, जान लेते हैं शुरुआती दौर में लीवर के खराब होने के लक्षण या संकेत क्या-क्या दिखते हैं। तो जो सबसे पहला symptoms है जॉन्डिस यानी पीलिया। इसमें बिलीरुबिन का लेवल बढ़ जाता है, जिससे आंखों के स्क्लेरा में तथा स्किन में पीलापन हो जाएगा। इसके अलावे यूरिन का कलर भी येलो हो जाता है। साथ ही लीवर में समस्या होने पर भूख कम लगता है, वीकनेस यानी कमजोरी महसूस होती है, नोजिया या वोमिटिंग हो सकती है, डायरिया यानी दस्त हो सकता है। ये सब symptoms दिख सकते हैं। अगर हेपेटाइटिस है तो हल्का बुखार रहता है, वजन कम होने लगता है। इसके अलावे अगर कंजुगेटेड बिलीरुबिन का लेवल बढ़ता है तो पूरे बॉडी में इचिंग यानी खुजली होना, स्टूल का कलर क्ले यानी मिट्टी के कलर का हो जाता है, यूरिन का कलर डार्क हो जाता है। इसके अलावे हाथ पैर में सूजन हो सकता है, आंखों के नीचे सूजन हो सकती है, एसाइटिस यानी पेट में पानी भर सकता है, स्प्लीन जिसे तिल्ली भी कहा जाता है, इसका आकार बढ़ सकता है। साथ ही हार्मोन लेवल भी कम हो सकते हैं, जैसे थायराइड हार्मोन, पाराथायराइड हार्मोन का लेवल कम हो सकता है।
पुरुषों में लीवर के खराब होने पर एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ने लगता है, जिससे टेस्टिस में एट्रोफी होने लगता है, जिससे टेस्टिस का साइज छोटा हो जाता है और टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम हो सकता है, जिससे इनफर्टिलिटी यानी नपुंसकता हो सकता है। मेल में ब्रेस्ट का साइज बड़ा हो जाता है, जिसे गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। ऐसे ऐसे चेंजेस भी होने लगते हैं। लीवर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है कोगुलेशन फैक्टर का सिंथेसिस। कोगुलेशन फैक्टर अलग-अलग तरह के होते हैं जो ब्लड को क्लॉट यानी थक्का बनाने में मदद करते हैं, जिससे एक्सीडेंट के दौरान ब्लीडिंग या किसी भी तरह से कट हो जाने पर होने वाले एक्सेस ब्लीडिंग को रोका जा सके। इसके अलावे लीवर दवाइयों का मेटाबॉलिज्म भी करता है। अगर लीवर में प्रॉब्लम हो तो दवाइयों का मेटाबॉलिज्म या तो बढ़ सकता है या घट सकता है, जो कि एक खतरनाक स्थिति होता है। इसमें दवाइयाँ या तो असर नहीं करेगी या तो बहुत ज़्यादा प्रभाव करेगी। इसके अलावे ग्लूकोज इंटॉलरेंस हो जाता है, जिससे ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन बॉडी में सही से नहीं हो पाता है, जिससे डायबिटीज़ होने का खतरा रहता है। दोस्तों, ये सारे लीवर के ख़राब होने के शुरुआती लक्षण होते हैं। अगर ऐसी कोई भी लक्षण दिखे तो सबसे पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलनी चाहिए, जिससे डॉक्टर कुछ टेस्ट से पता कर पाएंगे कि आपको ये symptoms लीवर में प्रॉब्लम होने के कारण तो नहीं हो रही। लीवर के लिए स्पेसिफिक टेस्ट होती है एलएफटी यानी लीवर फंक्शन टेस्ट, जिसमें बिलीरुबिन का level, SGOT, SGPT, alkaline phosphate का लेवल पता चल जाता है। तो ये थी जानकारी लीवर के ख़राब होने पर क्या-क्या लक्षण दिखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।